इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Klocalm-Plus Tablet एक प्रिस्क्रिप्शन दवा है जिसका इस्तेमाल एंग्जाइटी डिसऑर्डर के इलाज के लिए किया जाता है। यह तंत्रिका कोशिकाओं की असामान्य और अत्यधिक गतिविधि को कम करके मस्तिष्क को शांत करता है। यह हृदय और रक्त वाहिकाओं पर कुछ रासायनिक दूतों की क्रिया को रोकता है। यह हृदय गति और रक्तचाप को कम करता है। Klocalm-Plus Tablet को खाली पेट लेना चाहिए। हालांकि इसे हर दिन एक ही समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे शरीर में दवा का एक समान स्तर बनाए रखने में मदद मिलती है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें क्योंकि इसमें आदत बनाने की क्षमता अधिक होती है। यदि आप इस दवा की एक खुराक लेना भूल जाते हैं तो याद आने पर जल्द से जल्द इसे लें। बेहतर महसूस होने पर भी उपचार का पूरा कोर्स पूरा करें। यह महत्वपूर्ण है कि इस दवा को अचानक लेना बंद न करें क्योंकि इससे वापसी के लक्षण हो सकते हैं। इस दवा को लेते समय शराब के सेवन से बचें क्योंकि इससे इसकी प्रभावशीलता कम हो सकती है। इस दवा के कुछ सामान्य दुष्प्रभावों में भ्रम, स्मृति हानि, धीमी गति से हृदय गति, थकान और दुस्वप्न शामिल हैं। इससे चक्कर आना और नींद भी आ सकती है। इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान देने की आवश्यकता हो। अपने चिकित्सक को सूचित करना महत्वपूर्ण है यदि आप मूड या अवसाद में कोई असामान्य परिवर्तन विकसित करते हैं, क्योंकि यह दवा आत्मघाती विचारों का कारण बन सकती है। यदि आप लीवर की बीमारी से पीड़ित हैं तो दवा लेते समय सावधानी बरतें। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी पता होना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई दवाएं इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं, तो अपने डॉक्टर को सूचित करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।